Hello learners, welcome to my YouTube channel To The Point Learning. आज मैं आपके साथ class twelfth business study UP board का टॉपिक स्कन्ध-विपणि से संबंधित भारत के नेशनल स्टॉक एक्सचेंज टॉपिक को डिस्कस कर रही हूं। इससे पहले मैंने इसी वीडियो से रिलेटेड नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि भारत के नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का मीनिंग क्या होता है और कहां-कहां इसकी ब्रांचेज हैं, ये मैंने डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं दिखा, देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे उसे जरूर देख लीजिएगा। तो आज जिस चीज की हम बात करेंगे वो है फीचर्स यानी NSEI के विशेषताएं क्या-क्या हैं या इनकी प्रकृति क्या है। तो सबसे पहला पॉइंट है आपका, पहले नेशनल स्टॉक एक्सचेंज देख लेते हैं एक बार। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है? एक ऐसा एक ऐसा, ऐसी संस्था है जो कि आपके, अ, प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय में सहायता करती है। ये कोई एक स्पेशल जगह नहीं है, ये आपके अलग-अलग ब्रांचेस के थ्रू, अलग-अलग बैंक के थ्रू डील करती है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कि ये क्या-क्या इनकी विशेषताएं हैं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को क्यों हम इतनी प्रायोरिटी देते हैं। तो मॉडल एक्सचेंज यानी NSEI का मॉडल एक्सचेंज, NSEI को मॉडल एक्सचेंज कहा जाता है, कहा गया है क्योंकि इस पर व्यवहार की पद्धति बहुत ही कुशल एवं पारदर्शी है। यहाँ पे आपको बहुत ट्रांसपेरेंसी मिलेगी, यानी कि पारदर्शिता मिलेगी। आप जो भी काम कर रहे हैं उसके लिए क्लियर और फेयर एग्रीमेंट, यानी कहीं कोई चीटिंग नहीं, कहीं कोई बात छुपाना नहीं। आप जिस कंपनी के शेयर खरीदना चाहते हो उसकी कंपनी से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो साफ-साफ आपको यहाँ NSEI के द्वारा प्रोवाइड होती है। ये अपनी तरह की पहली स्कन्ध-विपणि है क्योंकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज आपका बहुत पुराना है और बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड है, बहुत ही संचालित रूप से चल, चलता है। तो इस कारण से यहाँ पे आपकी जितनी भी डीलिंग्स होती हैं उनमें उन, उनमें बहुत ही ज्यादा कुशलता है और बहुत ही ज्यादा पारदर्शिता है, यानी क्लियर फेयर एग्रीमेंट है। कहीं कोई आपको कोई बात छुपाई नहीं जाती है, कहीं कोई चीज की चीटिंग होना चांसेस बहुत कम होते हैं। ठीक है, एक तो नेशन की तरफ से है, ये पूरे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को कंट्रोल करता है, तो इसलिए भी ये बहुत ही रेगुलेटेड वे में, वे में काम करता है। देन आते हैं दूसरा पॉइंट, विशेष स्थान रहित। विशेष स्थान रहित का मतलब ये है आपका कि NSEI के टर्मिनल पूरे देश में स्थापित हो चुके हैं। मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, ये इसके टर्मिनल ही हैं, कहाँ कहाँ हम नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में डील कर सकते हैं, यानी कौन कौन सी ऐसे आपके बैंक्स हैं जहां पे हम जाकर स्टॉक्स या शेयर्स वगैरह को खरीद बेच सकते हैं NSEI के द्वारा। तो ये सारे इनके टर्मिनल हैं, तो ये पूरे देश में स्थापित हैं, कहीं एक जगह नहीं है। इसमें ट्रेडिंग के लिए कोई विशेष स्थान नहीं होता, इसीलिए आपको कोई एक विशेष बिल्डिंग NSEI की नहीं दिखाई देगी कि वहीं जाकर सारे काम आपके होंगे। नहीं, अलग-अलग ब्रांचेस, अलग-अलग बैंक हैं, आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग कहीं भी जाकर ये काम कर सकते हैं शेयर्स के क्रय विक्रय का। दूसरा, तीसरा पॉइंट आते हैं दो अंग। NSEI पर व्यवहार की जाने वाली प्रतिभूतियों के आधार पर इसे दो भागों में बांटा गया है। जो प्रतिभूतियां खरीदी और बेच-, बेची जाती हैं उन्हें दो सेगमेंट्स में डिवाइड किया गया है। दो तरीके की प्रतिभूतियों को हम खरीदते या बेचते हैं।
पहला है थोक ऋण बाजार यानी होलसेल क्रेडिट मार्केट आपको इसको कहा जाता है कि आपको बड़े अमाउंट में लॉन्ग टर्म के लिए, लंबे समय के लिए, लंबे अवधि के लिए कोई लोन की आवश्यकता है, पैसे की आवश्यकता है और आप अपने शेयर को बेचना चाहते हैं, या मैं एज अ निवेशक इन्वेस्टर कहीं लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी को खरीदना चाहती हूँ, लंबे समय की प्रतिभूतियों को खरीदना या बेचना चाहती हूँ, तो ये सुविधा मुझे NSEI देता है। पूंजी बाजार अंग ऑलरेडी मैंने इसका पूरा चैप्टर ही डिस्कस किया था कि कैपिटल मार्केट हम इसको कहते हैं। क्यों? क्योंकि अलग अलग तरीके की प्रतिभूतियों को खरीदा और बेचा जाता है। तो मुझे पैसा चाहिए तो भी ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है मेरे लिए, और अगर मुझे केवल शेयर्स में डील करना है तो भी ये मेरे लिए अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो दोनों भागों में इसको विभाजित किया जाता है। चौथा पॉइंट आते हैं आसान पहुंच। पूरे देश में NSEI के टर्मिनल होने के कारण प्रत्येक छोटा बड़ा निवेशक यहाँ आसानी से पहुंच सकता है। कोई एक विशेष स्थान तो है नहीं, आपके अलग अलग संस्थाओं में, अलग अलग बैंकों में ये सुविधा दी जाती है। तो कोई भी छोटा बड़ा निवेशक जिसकी पहुंच केवल अपने शहर तक भी है, वो भी इन स्टॉक एक्सचेंज में डील कर सकता है, इन स्टॉक एक्सचेंज में पैसा बड़ी सुविधा के साथ लगा सकता है, उस, उसकी पहुंच में है ये। पांचवा आते हैं एक ही मूल्य यानी कि सेम प्राइस। परंपरागत पद्धति में एक ही कंपनी के अंश का विभिन्न शेयर बाजारों में अलग अलग मूल्य होता था। यानी कि पुराने जो स्टॉक एक्सचेंज चलते थे उसमें क्या होता था कि अलग अलग शहर के स्टॉक एक्सचेंज अगर हैं तो वहां पे एक ही कंपनी के शेयर प्राइस अलग अलग होंगे। सपोज अगर वोडाफोन के शेयर, वोडाफोन क्यों लूंगी मैं, सपोज अगर आपके रिलायंस रिलायंस के शेयर बिक रहे हैं तो रिलायंस के शेयर कोलकाता के स्टॉक मार्केट में उसका दाम अगर पांच रुपए है एक शेयर, दस रुपए है एक शेयर का, तो हो सकता है मुंबई स्टॉक एक्सचेंज में वहां पे पंद्रह रुपए का एक शेयर हो। तो ये चीज क्या, ये भिन्नता आ गई। इससे क्या होगा, जो जिस शहर का है इन्वेस्टर उसको उस शहर के अकॉर्डिंग ही फायदा या नुकसान मिलेगा। लेकिन NSEI में क्या होता है, जो भी कंपनियां हैं उन सबके मूल्य एक जैसे होते हैं एक समय पर, ठीक है। अगर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में रिलायंस कंपनी ने अपने शेयर को लिस्ट किया है तो वो शेयर का जो दाम होगा वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंतर्गत जितने आपके संस्था हैं, जितने बैंक हैं और किसी भी शहर में हैं, सबका मूल्य एक ही होगा, अलग अलग नहीं होता। तो ये सुविधा काफी अच्छी है कि आप किसी भी इन्वेस्टर, किसी भी निवेशक के साथ कोई भेदभाव नहीं हो रहा है यहाँ, वो एक ही प्राइस पर हर जगह से शेयर्स को खरीद सकता है। दूसरा आते हैं आदेश चालित पद्धति यानी ऑर्डर ड्राइवन सिस्टम, क्योंकि यहाँ पे ऑनलाइन आपका शेयर्स में डील होती है ना, क्यों आप एक डीमैट डीमैट अकाउंट बनाते हो, उस पर ऑर्डर प्लेस करते हो, जैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं उसी तरीके से आप शेयर्स वगैरह भी खरीदते हैं। तो NSEI आदेश चालित पद्धति पर आधारित स्टॉक एक्सचेंज है।
इस और इस पर पहले प्रतिभूतियों के क्रेता विक्रेता यह आदेश देते हैं, यानी ऑर्डर देते हैं। जैसे मुझे अगर क्रय करना है, मुझे, मैं विक्रेता हूं या मैं क्रेता हूं, तो मैं क्या करूंगी, मुझे अगर ऑर्डर प्लेस करना है तो पहले मैं सबसे पहले उसका ऑर्डर शेयर पसंद करके ऑर्डर प्लेस करूंगी उसका, ठीक। तो इसमें इसीलिए कहा जा रहा है कि आदेश देते हैं कि, कि वे किस प्रतिभूति को कितनी मात्रा में किस भाव पर तथा किस समय पर खरीदने या बेचने के लिए तैयार हैं। जैसे आप ऑनलाइन सामान पसंद करते हो तो पहले आप सामान पसंद करते हो, उसकी क्वांटिटी देखते हो, उसका सारी उसके बारे में जानकारी इकट्ठा करते हो, कितने प्राइस का है, कहाँ से बिक रहा है, किस कंपनी का है प्रोडक्ट। तो वही सेम काम आपका यहाँ पे भी होता है। यही सारी चीजें आप शेयर्स में भी पहले अच्छे से देख लेते हो और तब ऑर्डर को प्लेस करते हो। कंप्यूटर को यह यह संदेश मिलते ही आदेश मिलान की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। जैसे ही आप ऑर्डर प्लेस कर देते हैं कि हाँ आपको इस कंपनी का शेयर, इतने शेयर और इतने रुपए के शेयर खरीदने हैं, आपने जैसे ही ऑर्डर प्लेस कर दिया तो उसके बाद जो NSEI का कंप्यूटर है वो अपना काम शुरू कर देता है, आपके ऑर्डर को फर्दर प्रोसेस करता है वो, यानी ऑर्डर प्लेस करवाने का काम करता है। और जैसे बढ़िया मिलान होता है इसकी सूचना कंप्यूटर स्क्रीन पर प्राप्त हो जाती है। और जैसे ही जिस दाम का शेयर, जिस कंपनी का शेयर आप खरीदना चाहते हैं वो अपनी लिस्ट में उस शेयर को उस दाम पर ढूंढेगा, ठीक है, स्टॉक एक्सचेंज खुद ढूंढेगा और आपके सामने आपकी टीवी, आपकी जो कंप्यूटर स्क्रीन है उस पर उस ऑर्डर को दिखा देगा। ये ऐसे ही समझिए जैसे आपको टीवी खरीदना है या आपको सपोज कोई कपड़ा खरीदना है, आपने ऑनलाइन साइट पे जाकर क्या लिखा, उस कपड़े का केवल नाम लिख दिया, अब उससे रिलेटेड जितने ब्रांड होंगे वो सारे आ जाएंगे, अलग अलग दाम पे आ जाएंगे, अलग अलग साइज के आ जाएंगे। इसी तरीके से सेम काम आपका नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के कंप्यूटर बेस्ड काम पे भी होता है कि आपने ऑर्डर की डिटेल लिख दी, अब उस ऑर्डर से रिलेटेड जो भी शेयर मार्केट में शेयर होगा वो आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे साफ साफ आपको दिखा दिखाई दे जाएगा और उससे संबंधित सारी जानकारी आपको वहीं कंप्यूटर स्क्रीन पर मिल जाएगी। तो ये एक काफी अच्छी सुविधा है कि आपको कहीं इधर उधर जाना नहीं है, कोई इन्फॉर्मेशन खुद से कलेक्ट करनी नहीं है, बस आप बटन क्लिक करिए और आपका काम हो जाएगा। देन आते हैं गोपनीयता, सीक्रेसी। NSE, NSEI के किसी भी किसी एक टर्मिनल पर किए सौदे की जानकारी दूसरे को नहीं हो सकती है, जिससे निवेशक की गोपनीयता बनी रहती है। इन्वेस्टर्स की जो सीक्रेसी है, कौन इन्वेस्टर कौन सा शेयर खरीद रहा है, इसकी जानकारी आपके अलग अलग टर्मिनल्स को नहीं होती, यानी अलग अलग ब्रांचेस को नहीं होती। जैसे अगर आप life insurance corporation of India से कोई शेयर खरीद रहे हो, ठीक है, तो उस शेयर की जानकारी आपके बाकी बैंक्स को, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक को, फाइनेंस कॉर्पोरेशन को, सबको नहीं होगी। ये चीज क्या है, ये आपकी सीक्रेसी मेंटेन रहेगी कि आपने कहां से किस संस्था से शेयर खरीदा है, वो केवल उस संस्था को ही उस चीज की जान, जानकारी है या NSE को, को ही सिर्फ उसकी जानकारी होगी, वो जानकारी आपके बाकी किसी संस्था में बांटी नहीं जाएगी। तो ये गोपनीयता बनी रहती है।
इसके अलावा आते हैं NSEI पर उन कंपनियों के अंशों एवं अन्य प्रतिभूतियों में भी व्यवहार हो सकता है जो अन्य बाजारों में सूचीबद्ध हैं। NSE क्योंकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, पूरे देश भर का स्टॉक एक्सचेंज है ये, तो किसी और शहर का कोई और स्टॉक एक्सचेंज में कोई और शेयर बिक रहा है या खरीदा जा रहा है तो उसकी जानकारी भी आपको इस NSE पर हो जाएगी। जैसे आप अगर मुंबई स्टॉक एक्सचेंज में हैं, आप मुंबई में काम कर रहे हैं, मुंबई स्टॉक एक्सचेंज के शेयर्स में आप डील कर रहे हैं, तो आपको जानकारी जयपुर के स्टॉक एक्सचेंज की भी हो जाएगी कि कौन कौन से शेयर्स वगैरह लिस्टेड है जयपुर के स्टॉक एक्सचेंज में। तो ये सुविधा आपको मिलती है। क्यों? क्योंकि NSE पूरे नेशन भर के शेयर्स में डील करता है, तो आपको सारे ही शेयर्स की सूचीबद्ध जानकारी हो जाती है। तो ये कई सारी विशेषताएं हैं जो NSE के साथ हैं, जिनमें आपको प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय में काफी आसानी हो जाती है। इंफॉर्मेशन मिलना, ऑर्डर प्लेस करना, जानकारी पाना, कहीं बिना इधर उधर जाए हुए आपका काम आपके अपने शहर के अंदर हो जाना, तो ये सारी सुविधाएं आपको NSE की तरफ से मिलती हैं। तो ये हो गई आपकी आठ विशेषताएं NSE की। आई होप आपको ये क्लियर हुआ हो। अगर वीडियो समझ में आया है तो एक लाइक का बटन जरूर क्लिक करें। बाकी कोई बात है, कोई सुझाव है, कोई प्रश्न है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन जरूर क्लिक करिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और मेरे बाकी वीडियोस भी बिजनेस स्टडी से रिलेटेड आपको मेरे इसी चैनल पे मिलेंगे, इसलिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दोनों पे ही जरूर क्लिक करिएगा। Thank you and have a nice day.